राजधानी दिल्ली में अब फिर से चिकन बिकेंगे। बर्ड फ्लू के खतरे को देखते हुए चिकन की बिक्री पर रोक लग गई थी और इस रोक को फिलहाल हटा लिया गया है। यह फैसला पोल्ट्री मार्केट से लिए गए सैंपल्स के बर्ड फ्लू टेस्ट में नेगेटिव आने के बाद लिया गया। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने गुरुवार को कहा कि सैंपल्स नेगेटिव आए हैं, जिसके बाद उन्होंने पोल्ट्री मार्केट को खोलने का निर्देश दिया। इसके अलावा चिकन की बिक्री और जिंदा मुर्गे मुर्गियों के आयात पर लगी रोक को हटा लिया गया है। इससे पहले दिल्ली पशुपालन विभाग के एक सीनियर अधिकारी ने गुरुवार को बताया, एशिया की सबसे बड़ी गाजीपुर मुर्गा मंडी से लिए गए सभी सौ सैंपल्स में बर्ड फ्लू नहीं होने की पुष्टि हुई है।